सर क्या क्या देखा था हमने? हम cost of capital की बात कर रहे हैं और cost of capital क्या होता है? कॉस्ट का मतलब था खर्चा और कैपिटल हमारा क्या क्या मिला के कैपिटल बनता है, तो हमारा इक्विटी शेयर, प्रेफरेंस शेयर और डिबेंचर, अगर तीनों को मिला दिया जाए तो उनको हम इस एफएम में क्या बोलते हैं, कैपिटल। ठीक है, तो इस कैपिटल के ऊपर कितना खर्चा आएगा उसको एक परसेंटेज के फॉर्मेट में निकालना, that is cost of capital. और क्या cost of capital को के ओ से भी डिनोट करते हैं। ठीक है, आगे चलते हैं सर। आगे हमने इसके अंदर सबसे पहले कॉस्ट ऑफ डिबेंचर देखा, यानी एक डिबेंचर के ऊपर क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट होता है। तो दो तरीके के डिबेंचर हैं हमारे, एक है इररिडीमेबल और एक है रिडीमेबल। अगर इररिडीमेबल की हम बात करें तो इररिडीमेबल का फॉर्मूला है I one minus T upon N P into hundred. Sir I interest है, टी टैक्स है, N P net proceeds. Net proceeds क्या होता है? डिस्काउंट, प्रीमियम और फ्लोटेशन कॉस्ट को करने के बाद। अगला पार्ट है हमारा रिडीमेबल। रिडीमेबल में क्या होता है? One one minus T R V plus minus N P divided by two और आर वी एन पी का एवरेज। इस तरीके से हमने लास्ट क्लास के अंदर ये भी समझा था वन माइनस टी क्यों करते हैं, अच्छे से ये समझ लिया था। और एक क्वेश्चन हमने करा था लास्ट क्लास के अंदर आपका डिबेंचर के ऊपर। ठीक है, आज की अगली क्लास जो हम स्टार्ट करने वाले हैं वो करने वाले हैं सर प्रेफरेंस शेयर को लेके। हम करेंगे प्रेफरेंस शेयर का क्वेश्चंस क्या है, चलिए स्टार्ट करते हैं प्रेफरेंस शेयर को लेके। ठीक है, यानी cost, cost of preference share, जिसको हम शॉर्टकट में ना केपी भी बोल देते हैं, शॉर्ट फॉर्म में इसको हम केपी से भी डिनोट करते हैं। ठीक है, अब इसके अंदर भी दो पार्ट्स होंगे आपके, एक होगा हमारा रिडीमेबल, एक इररिडीमेबल। एक होगा हमारा रिडीमेबल और एक होगा इररिडीमेबल। रिडीमेबल।
इररिडीमेबल। ये दो पार्टीशन है प्रेफरेंस शेयर के भी, रिडीमेबल वाला और इररिडीमेबल वाला, ठीक है। अब सर रिडीमेबल और इररिडीमेबल का क्या कॉन्सेप्ट होगा, पहले हम इररिडीमेबल की बात कर लें, यानी sir KP, KP is equal to क्या होगा हमारा, वहाँ पे इंटरेस्ट होता है, यहाँ पे डी होता है, डी स्टैंड फॉर डिविडेंड, ठीक है, डी डिवाइडेड बाय एनपी। हालाँकि अभी फिलहाल यही नए सिलेबस में यही फॉर्मूला है, लेकिन कई बार एग्जामिनर ना नए सिलेबस के बदले कुछ एक पॉइंट हल्का सा टच दे देते हैं पुराने सिलेबस का। तो पुराने सिलेबस में जो फॉर्मूला था कुछ नहीं होता था, वन प्लस में सी डी टी आ जाता था यहाँ पे, ठीक है ना। अब as per the rule income tax के हिसाब से कॉर्पोरेट डिविडेंड टैक्स खत्म हो चुका है, तो अब हमारा फॉर्मूला वैसे वन प्लस सी डी टी बहुत रेयर केस है कि आपका आएगा, सिर्फ आपको डी अपॉन में एनपी लिखना है। सर एनपी वही पहले वाला है, D stand for dividend, NP stand for net proceeds, और सीडीटी होता है हमारा कॉर्पोरेट डिविडेंड टैक्स। तो सर ये प्लस क्यों होता है, तो क्योंकि ये सिलेबस में है भी नहीं, तो हम इसके ऊपर ज्यादा टाइम स्पेंड नहीं कर रहे। पहले क्या होता था, कंपनी ना अपने शेयर होल्डर को डिविडेंड टैक्स काट करके पेमेंट करती थी। जैसे फॉर एग्जांपल दस परसेंट टैक्स का रेट है और आपका डिविडेंड सौ बन रहा है तो कंपनी आपको नब्बे देती थी। लेकिन गवर्नमेंट ने फिर बीच में अभी लास्ट दो तीन साल हो गए अमेंडमेंट को, उन्होंने कहा कि भाई अब आपको ऐसा करना है कि आप जो सौ रुपए का डिविडेंड है पूरे सौ दो, टैक्स भरने की जिम्मेदारी शेयर होल्डर की है, कंपनी आपकी नहीं है। तो इसलिए सीडीटी वाला कॉन्सेप्ट हट गया है अब, लेकिन फिर भी कहीं आता है तो हम कर लेंगे, ठीक है। तो आपका यही है एनपी और केपी क्या है हमारा, cost of preference shares. Sir irredeemable वाले में क्या होगा, सर इररिडीमेबल वाले में क्या होगा, सॉरी रिडीमेबल वाले में क्या होगा, रिडीमेबल वाले में होगा सेम फॉर्मूला बन जाता है, KP is equal to D और plus RV minus NP divided by N divided by RV plus NP divided by two into hundred. आप देखेंगे और ऑब्जर्व करेंगे सर ये फॉर्मूला एग्जैक्टली डिविडेंड वाला है जो कि हमने पहले सीखा था, एग्जैक्टली सेम है ये फॉर्मूला अगर आप ध्यान दें तो। D stand for dividend per share, RV stand for redeemable value, NP stand for net proceeds. Sir net proceeds क्या होता है हमारा, एनपी क्या होता है सर, एनपी क्या होता है, फेस वैल्यू में माइनस डिस्काउंट कर दो और प्लस सिक्योरिटी प्रीमियम कर दो और माइनस फ्लोटेशन कॉस्ट कर दो। फ्लोटेशन पिछले साल पेपर में आया था, what do you mean by the flotation cost, flotation cost से क्या समझते हो? तो फ्लोटेशन कॉस्ट होता है जो कि फ्रेश इशू करते पे करते टाइम पे कंपनी का खर्चा होता है, उसको क्या कहते हैं, flotation cost. Just like underwriter commission, आपका मैनेजर का कमीशन, एनी अदर आपका एक्सपेंस जो हो जाता है। तो टेन ईयर में थ्योरी तो डाल दिया है मैंने लिख के इसका प्रॉपर वे में, और आपका लास्ट ईयर पूछा गया था इसलिए बताया मैंने। पहले आप यहां तक देखिए, जो स्टूडेंट डिबेंचर वाला क्लास अटेंड नहीं कर पाया था, यानी पहली क्लास, जितने आज एनरोल हुए हैं वो आज के हिसाब से देख लीजिए, समझ में आ जाएगा। दो फॉर्मूले हैं, that is cost of preference share. Cost of preference share में दो पार्ट होते हैं, रिडीमेबल। रिडीमेबल का मतलब क्या होता है, हम आपके पैसे वापस दे देंगे कुछ सालों के बाद, और अब आपके पैसे जो वापस देंगे वो हो सकता है सौ लेके आपके डेढ़ सौ वापस करें, हो सकता है सौ लेके मैं आपके सौ ही वापस करूं, ठीक है। अगला पॉइंट आता है इररिडीमेबल। इररिडीमेबल के केस में हम आपके पैसे नहीं देंगे। टेक्निकली लॉ के हिसाब से देखा जाए तो इररिडीमेबल नाम की कोई चीज अब है ही नहीं, आपको पैसे रिटर्न करने होंगे, क्योंकि बहुत पुराने समय से चला आ रहा है, तो इसलिए हम इस पार्ट को कवर कर लेते हैं। इररिडीमेबल में आएगा जो आपने लिखा है, नहीं इररिडीमेबल यही है और रिडीमेबल यही है, ठीक है। पिछली बार ना मैंने, अब मैं भी देख लूं, शायद मैंने आगे पीछे तो नहीं कर दिया। नहीं देखो इररिडीमेबल मैंने उल्टा कर दिया इस बार ना, इस वाले को इधर लिख दिया, इस वाले को इधर, इसलिए लग रहा है आपको कि ये इधर जाएगा, ठीक है। चलिए अब हम ना इसमें ज्यादा टाइम स्पेंड ना करके हम क्या करेंगे, बड़ी सिंपल सी बात है, इसके ऊपर एक प्रैक्टिस क्वेश्चंस कर लेते हैं। इस फॉर्मूले को देखो, आरवीएनपी लास्ट क्लास में बताया था, रिडीमेबल में टाइम लगता है, एन टाइम है। अब जिन बच्चों को नहीं पता चलो मैं लिख भी देता हूं, N stand for time, RV stand for redeemable value, Sir NP is equal to net proceeds, ये तो बता ही दिया सर। इसके बाद टू फॉर्मूले का पार्ट है, डी स्टैंड फॉर डिविडेंड, जो कि हमने इधर देख लिया है। चलिए एक क्वेश्चन आपके सामने प्रेफरेंस शेयर का है, 2009 में ये सवाल पूछा गया था। क्या कहता है क्वेश्चन में आपका, किनाम limited planning to raise 1 crore, इसका एक एजेंडा है कि इसको 1 करोड़ रुपए रेज करना है, दैट इज 1 करोड़ की जरूरत है, बाय इशू 12% प्रेफरेंस शेयर, और इसको 12% प्रेफरेंस शेयर 100 रुपए का एक है। तो अगर मैं आपको डी यहाँ पे बताऊं डिविडेंड, तो 100 रुपए पे 12% दैट इज 12 रुपए का आपका डिविडेंड है यहाँ पे। आगे देखते हैं, और 10% डिस्काउंट पे हमने इशू किया है, तो 10% डिस्काउंट का मतलब नेट प्रोसीड्स की बात करें तो हमारा 100 रुपए का शेयर है और माइनस 10 रुपए हो गए, तो हमें जो मिलेगा दैट इज 90 रुपए। आगे क्या कहता है, the underwriter expense expected 2%, तो सर अंडरराइटर एक्सपेंस क्या है, 2% है, तो हम क्या करेंगे वो 2% भी यहाँ से घटा देंगे, दैट इज 2 रुपए। तो इसका मतलब अब जो ये आ गया, ये आ गया 88 रुपीज, ठीक है। Find out the cost of preference share capital each of the following cases if preference share irredeemable. Sir अगर प्रेफरेंस शेयर इररिडीमेबल है तो उस सिचुएशन में केपी क्या होगा, डी डिवाइडेड बाय एनपी, क्योंकि टैक्स वाला कॉन्सेप्ट होगा नहीं अब क्योंकि वो खत्म हो चुका है। तो डी मेरे सवाल में 12 है, एनपी हमारे सवाल में 88 है, इनटू में क्या आएगा 100, और ये निकल के आएगा हमारा आंसर क्या बताइए फटाफट आंसर बताइए, 13 बताइए सर आंसर जो आया 13.63%, ठीक है। ये भी आपके देखो ऐसे सवाल एग्जाम में आते हैं और आए हुए क्वेश्चंस को ही हम कर रहे हैं कि आए हुए हैं। सभी बच्चों का, अ, लाइव में भी जवाब 13.6, 13.63, ओके ठीक है सभी का जवाब। अगले पॉइंट पे आ जाते हैं सर। अब केपी निकाल के दिखाना है आपने, जब आपका डी प्लस में आरवी माइनस में एनपी और divided by RV plus NP divided by 2 हो और इंटू 100 हो। लीजिए सर फॉर्मूला पुट कर देते हैं, आंसर आ जाएगा। डी 12 है और प्लस आरवी कितना है सर, और इसके नीचे एन भी है, मैंने पीछे फॉर्मूला में लिखा था, हाँ एन भी है। आरवी क्या है सर, अब क्वेश्चन देखते हैं। कहता है if preference share are redeemable at the end of 10th year, तो एन क्या हो गया टेंथ, 15% प्रीमियम पे, तो सर रिडीमेबल वैल्यू सौ रुपए का शेयर था और मैं दस सालों के बाद आपको पंद्रह परसेंट प्रीमियम देने वाला हूं, तो दैट इज कितने हो जाएंगे सर? दैट दैट इज पंद्रह रुपए एक्स्ट्रा, तो आपका आरवी जो आएगा वो आएगा एक सौ पंद्रह रुपए। आरवी क्या आ जाएगा आपका? एक सौ पंद्रह। तो फॉर्मूले में आ गया एक सौ पंद्रह माइनस एनपी, पहले ही निकाल चुके हैं हम 88, और डिवाइडेड बाय एन कितना है हमारा 10, और इस सभी के डिवाइड में क्या आएगा? सभी के डिवाइड में क्या आने वाला है? आरवी 115 और प्लस में 88 और डिवाइडेड बाय 2 और इनटू में 100। चलिए इसको सॉल्व करते हैं हम। तो ऊपर का हिस्सा बताइए क्या आ गया सॉल्व करके, 12 प्लस 115 माइनस 88 डिवाइड 2, ये डिजिट बताइए पहले। सर आपने देखो इररिडीमेबल में टाइम नहीं है तो उसमें आरवी वगैरह नहीं होगा, आप कंफ्यूज ना हो। क्या आ गया? मैं 115 माइनस 88, अरे 115 माइनस 88 डिवाइड 10, ये आ गया 2 पॉइंट डिवाइडेड बाय 101.5, 12 प्लस में 2.7 डिवाइडेड बाय 101.5। बच्चों ने जवाब दे दिया था हालांकि, फिर भी मैंने तसल्ली कर लिया। 14 पॉइंट, इसमें ना मार्केट वैल्यू का भी आएगा, वो हम बाद में देखेंगे जैसे जैसे क्वेश्चन। ये लो, ठीक है, 14.484848, ठीक है, बिल्कुल सही जवाब आ रहा है बच्चों का। क्लियर है?